जवाहर लाल नेरु स्टेडियम पिछले कुछ दिनों से चर्चा में है। पहले चर्चा में क्यों था? क्योंकि दलजीत दोसांज का वहाँ पर एक कॉंसर्ट होना था। 2627 तारिक को दो दिन यहाँ पर दिलजीत के वो कॉंसर्ट हुए। तो वुस वज़े से चर्चा में र पर भारत का जंडा बुलंद करें वही स्टेडियम की जो तस्वीर है जो हम आपको इस वीडियो में दिखा भी रहे हैं वह चौक राने वाली है क्योंकि बॉटल्स बिखरी हुई है, खाने का समान बिखरा हुआ है, चीजें उधर उधर फेकी हुई है। जिसका कोई भी आ अध्लेट ट्रेनिंग नहीं करता, वहाँ पर स्टेड नैस्टाल इंटरनेशनल इविंट्स नहीं हो रहे थे, ठीक है, वह बात अपनी जिगह पर है। लेकिन जो कमेंट लेके स्कीम के बच्चे आते हैं, वो यहाँ पर प्राक्टिस करते हैं। और आज वो आये यहाँ प सब्सक्राइब जो आये थे, उन्होंने सोचा कि यार हम आये हैं, हमें ट्रेनिंग करनी हैं, तो क्यों ना हम खुदी कुछ महनत करने हैं, इसको साफ सूफ करते हैं और हम यहाँ पर ट्रेनिंग कर लेंगे। उसकी तस्मीरें स्पोर्स तक को मिल गए, उसके वीडियो स्प सब्सक्राइब तो उनके लिए स्टेडियम रेडी होना चाहिए, साफ होना चाहिए, ताकि वो प्राक्टिस अरीना में प्राक्टिस कर सके। अब आन फानल में जब यह चीजें साही को पड़ा चली तो उन्होंने सफाई का कारिकरम जबाश शुरू कर दिया, सफाई हो भ रहते, उनको basic behavior पता ही नहीं है शायद, अगर आप कहीं जाते हैं, आप कैसे behave करते हैं, आप अपने घर में क्या खाने पीने के चीज़ों को खाने के बाद गहीं वहीं फेक देते, नहीं आप ठाके dustbin में डालते हैं, लेकिन यहां पर यहां ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ वो जो लोग आये थे उन लोगों ने खाया पिया और समान वहीं इधर उतर फेक के चलेगे जबकि स्टेडियम के अंदर में बहुत सारा डस्पिन्स लगा हुआ है अगर वो चाहते तो वो एक अच्छा बेहिविर दिखाते हुए वो डस्पिन्स का यूज करते और वो सारा स सावाल उसके पर डाल सकते थे तो स्टेडियम जिस हालत में है जो नजर आ रहा है शायद वैसा नहीं होता दूसरी बात यह कि जो कॉंट्राक्ट हुआ था साई और सारे गामा के बीच में सारे गामा जो इस इवेंट का और ग्नाइजर था उसके बीच में वो ये था कि एक रात में हतम होता इवेंट आज सुबह से स्टेडियम बनता लेकिन शाम को खुलता है तो वहां पर मिलती है सिर्फ और सिर्फ गंद की गंद की गलावा कुछ नहीं यानि कि इसमें जिम्मेदारी अगर कहें तो दोनों की है जो हमारा स्पोर्ट्स थार्टी ऑफ इंडिया उसकी भी है प्लस जो इवेंट और्ग्योईजर्स थे उनकी भी यहां पर जवाब दही बनती है कि उन्होंने यह सब कैसे अलाव किया लिकर्स तक वहां पर हमने देखा कि कुछ चीज़ें ऐसी में मिली कि वह उसमें वहां पर स्टेडियम के अंदर में मिली है तो वह कैसे अलावड हुआ क्या वहां पर कोई स्कैनिंग नहीं थी कोई वहां पर चेकिंग नहीं कर रहा था यह सब बारी सवाल है तो उसमें जो सिक्यूरिटी एजिंसी वहां पर हायर की गए थी उसकी भी जवाब दही है सारे गामा की भी जवाब दही है यह कॉंसर्ड जो की स्टे स्टेडियम इंचार्ज को उन्होंने इंस्टक किया है वहां पर सफाई चल रहे हैं और कल से स्टेडियम रेडी भी रहेगा जैसा पहले था वैसा ही अथलीट्स को मिलेगा लेकिन इस तरी की चीज़े काफी चौकाने वाली है ऐसा नहीं होना चाहिए था क्योंकि यहीं पर हले ही वो common play की स्कीम है और छोटे बच्चे आधें ट्रेणिंग के लिए लेकिन यहीं से खिराडी तयार होते हैं बड़ा अथलीट कोई ऐसे रातुरात नहीं बन जाता है वो भी इसी दौर से गुजरता है वो इस बात ख्याल रखना चाहिए और जीतने भी अथलीट्स इ लिए क्रिकेट का सबसे बड़ाते हो हां मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट लाइव इनालेसिस स्पेशल इंट्रव्यूज डाउनलोड कीजिए स्पोर्च तक हैं